तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट में हमसे क्या पूछा गया है। A child staying in a coastal region test the drinking water and also the sea water with his tester. He finds that the compass needle deflects more in the case of sea water. Can you explain the reason? तो यहाँ पे एक बच्चा है, वो यहाँ पे क्या कर रहा है, coastal रीजन में रहता है। वो यहाँ पे कहाँ रह रहा है, coastal रीजन में रह रहा है। उसने वहाँ पे पीने का पानी चेक करा और जो समुद्र के पास का पानी है उसने वहाँ पे ये चेक करा। तो कंपास नीडल वहाँ पे ज़्यादा जो डिफ्लेक्ट करेगा, मतलब वहाँ पे क्या करा उसने, उस पानी में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करवाई। तो जो कंपास नीडल है वो कहाँ पे डिफ्लेक्ट कर रहा है, ज़्यादा सी वाटर के पानी में कर रहा है। तो हमें बताना ऐसा क्यों हो रहा है। तो उसने क्या करा होगा, मान लो उसने यहाँ पे एक बीकर लिया होगा, मैं यहाँ पे देखता हूँ, मान लो उसने यहाँ पे एक बीकर लिया, बीकर में यहाँ पे क्या करा इसने, एक में सी वाटर डाला और दूसरे वाले में क्या डाला, यहाँ पे, यहाँ पे उसने जो पीने का पानी है वो डाला। तो इसने यहाँ पे वायर कनेक्ट करे, वायर कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे इसने क्या करा, पॉजिटिव नेगेटिव मान लेते हैं इसको, पॉजिटिव हो गया ये नेगेटिव। तो इसने यहाँ पे इसमें क्या करा होगा, यहाँ पे इसने कंपास को यहाँ पे क्या करा, अटैच कर दिया, यहाँ पे कंपास करा और उसमें वायर को राउंड राउंड कर दिया। तो इसने देखा जो सी वाटर है इसमें जो कंपास का निडल है वो काफ़ी ज़्यादा डिफ्लेक्ट कर रहा है, और जबकि ये वाला जो पानी लिया था इसने, जबकि यहाँ पे जो उसने पीने का पानी लिया था वहाँ पे कंपास की निडल इतनी डिफ्लेक्ट नहीं कर रही थी। क्यों नहीं कर रही थी? क्योंकि सी वाटर में जो आयंस है वो काफ़ी ज़्यादा है, मतलब वहाँ पे सॉल्ट की मात्रा ज़्यादा होने की वजह से जो उसके आयंस है वो काफ़ी स्ट्रांग हो चुके हैं पीने के पानी के मुकाबले, इसलिए वहाँ पे जो कंपास निडल है वो ज़्यादा डिफ्लेक्ट करेगी। अब यहाँ पे इसके पॉइंट भी पढ़ लेते हैं। Sea water contains more dissolved salt than the drinking water because drinking water is made pure by many methods. तो यहाँ पे जो पीने का पानी है हम उसको वैसे भी प्योरीफाई करके पीते हैं, जिसकी वजह से जो उसके मिनरल्स है वो खत्म हो जाते हैं, मतलब जो आयंस है वो यहाँ पे क्या होते हैं, कम हो जाते हैं, और जबकि जो समुद्र का पानी है उसमें आयंस वैसे के वैसे रहते हैं, इसलिए जो कंडक्टिविटी है वो यहाँ पे सी वाटर में ज़्यादा होती है। Therefore, sea water is more conducting than normal drinking water. Because of this reason, the compass needle deflects more in sea water than in the drinking water. इसी कारणवश जो यहाँ पे पीने का पानी है और उसमें क्या होगा, कंपास की निडल कम डिफ्लेक्ट करेगी और जो समुद्र का पानी है उसमें ज़्यादा करेगी, इसी रीज़न की वजह से, क्योंकि जो समुद्र का पानी है उसमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आयंस होगी because of salt, और जो पीने का पानी है वहाँ पे मिनरल्स वैसे ही हम उसको प्योरीफाई कर देते हैं, वहाँ पे मिनरल्स कम हो जाते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पे आयंस की मात्रा भी कम हो जाती है और वो सॉल्यूशन इतना कंडक्टिंग नहीं रह पाता। इसलिए जो कंपास की नीडल है वो यहाँ पे पीने के पानी में काफ़ी कम डिफ्लेक्ट करेगी, क्योंकि वहाँ पे लेस कंडक्टिंग होगी, और यहाँ पे सबसे ज़्यादा कंडक्टिंग कहाँ पे होगी, सी वाटर में होगी, अगर मैं यहाँ पे प्योर वाटर के मुकाबले उसको कंपेयर करूँ तो। इसलिए जो कंपास की नीडल है वो यहाँ पे क्या होगी, जो समुद्र का पानी है उसमें ज़्यादा होगी। होप आपको ये वाला आंसर भी समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन।